लड़कियों की गांड मारने के छह फायदे होते हैं। आज यहाँ पर कुछ ऐसे विषय के बारे में बात करने वाली हूँ जो कि सुनने में भी अजीब लगता है कि लड़की की गांड मारने के फायदे क्या होते हैं। लड़की की गांड मारने के तरीके तो हमने आपको बता ही दिए हैं, क्योंकि अगर आपको लड़की की गांड मारने का तरीका ही पता ना हो तो फायदे जानकर आप क्या करने वाले हैं। बहुत लड़कों को औरत की गांड मारने का तरीका पता नहीं होता है तो वह किसी से पूछ भी नहीं सकते हैं कि गांड मारना सिखाओ या गांड मारना बताइए। इसलिए हम इस वीडियो के माध्यम से गांड मारने की जानकारी देकर आप लोगों का सहायता करने का प्रयास करती हूँ। देखा जाए तो गांड मारने के बहुत सारे फायदे होते हैं, लेकिन गांड मारने के कई सारे नुकसान भी होते हैं। इसलिए गांड मारने से पहले आपको आपके पार्टनर से पूछना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। बहुत सारे लड़के चूत में अपना लिंग डालते हुए लड़की के गांड में लंड डाल देते हैं। दोस्तों, आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए। लड़की अगर आपको गांड मारने के लिए मना करती है तो आपको लड़की की गांड बिल्कुल नहीं मारनी चाहिए, क्योंकि कई बार लड़कियों को गांड की विभिन्न बीमारियां भी हो सकती है। इसलिए आज हम देखेंगे गांड मरवाने के फायदे लड़की के लिए क्या है और लड़कों के लिए क्या है। साइंस के मुताबिक लड़की गांड मारने के ऐसे कोई फायदे सामने नहीं आए हैं। बस लड़की की गांड मारने के बाद लड़की प्रेग्नेंट नहीं होती है, यह सबसे अच्छा फायदा होता है। अगर लड़की के पीरियड चल रहे हैं तो गुदामैथुन करना भी सेक्स करने का तरीका माना जाता है। गांड मारने से इंसान को रफ सेक्स का आनंद मिलता है। गांड मारने से गुदा मैथुन होकर प्रेगनेंसी होने का डर नहीं होता है। गांड मारने से इंसान को पूरी तरह तृप्त होने का एहसास होता है। गांड मारने से सेक्स की नई पोजीशन का मजा उठा सकते हैं। लड़की की गांड मारने के फायदे के लिए आपको हमेशा अपने लंड पर यानी कि आपके लिंग पर कंडोम का इस्तेमाल जरूर करना चाहिए। लिंग पर किसी भी प्रकार जीवाणु का बुरा असर नहीं पड़ना चाहिए, इसलिए हमेशा कंडोम का इस्तेमाल करना चाहिए।